हाय, कैसे हो आप लोग? Welcome back to my channel. आज हम steamed modak बनाएंगे। इसके लिए एक पैन गर्म करेंगे। इस पैन में हम ग्रेट किया हुआ नारियल डालेंगे। फ्रेश नारियल को ग्रेट करके लेंगे। दो मिनट के लिए भून लेंगे। मीठा के अनुसार गुड़ डालेंगे, jaggery, इसे हम मिक्स कर लेंगे। jaggery मेल्ट होने लगा है, इसे चलाते हुए हम भून लेंगे। jaggery मेल्ट हो गया है। अब इसमें हम काजू और बादाम का पे पाउडर डालेंगे, इसे मिक्स कर लेंगे। इसे चलाते हुए दो मिनट और पका लेंगे इसे। हम इकट्ठा होने लगा है डो की तरह। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। इसे ठंडा होने के लिए रखेंगे। एक पैन में पानी गरम करेंगे। एक कटोरी एक कटोरी पानी डालेंगे। एक पिंच नमक डालकर मिक्स कर लेंगे। पानी गर्म हो गया है। इसमें एक कटोरी चावल का आटा डालेंगे। आटे को डालकर मिक्स कर लेंगे। चावल को धोकर एक घंटे के लिए सोख करके रखेंगे। छन्नी में छान कर इसे सुखा लेंगे। फिर इसका आटा तैयार करेंगे। इसका पानी सारा सूख गया है। इसे ढक कर रखेंगे पाँच मिनट के लिए। फिर इसे ठंडा होने के लिए रखेंगे। आटा ठंडा हो गया है। अब हाथ में घी लगाएंगे और आटे को हम मसल लेंगे। अब हम फिलिंग लेंगे और इसके हम लोई बना लेंगे छोटी छोटी सी। इसी तरीके से हम सारा लोई बनाकर तैयार कर लेंगे। modak का मोल्ड लेंगे साचा, इसे हम ग्रीस कर लेंगे घी से। मोल्ड में आटे को डालेंगे। उंगली की सहायता से चारों तरफ फैला लेंगे। बीच में होल कर बन गया है, इसमें हम फिल कर लेंगे। फिलिंग डालेंगे। इसे अच्छे से प्रेस कर देंगे। ऊपर से हम आटा डालकर इसे लॉक कर देंगे। हमारा एक modak बनकर तैयार हो गया।
इसी तरीके से हम दूसरे modak भी बना लेंगे। मोल्ड में हम आटा डालेंगे, उंगली की सहायता से फैला लेंगे, इसमें फिलिंग डालेंगे और ऊपर से और आटा डालकर इसे लॉक कर देंगे। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। आप भी इस तरीके से modak बनाएं। इसी तरीके से हम सारे modak बनाकर तैयार कर लेंगे। एक पैन गरम करेंगे, इसमें पानी डालकर गरम करने के लिए रखेंगे। इसके ऊपर से एक छन्नी रखेंगे। छन्नी में हम सारे modak को डालेंगे। एक एक करके सारे modak को छन्नी पे रखेंगे। इसे ढककर पाँच मिनट के लिए इसे भाप में पका लेंगे। हमारा modak बनकर तैयार हो गया है। Thank you, bye.